हेलो फ्रेंड्स, welcome है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने channel natural beauty with Anshu में। तो इस फेस पैक से हमारी स्किन के डार्क स्पॉट, pigmentation जैसी सभी समस्याएं दूर होंगी और हमारी स्किन पे एक नेचुरल सा ग्लो भी आएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि हमें रेमेडी बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे हमने लिया है चावल का पानी। जब चावल को हम पकाते हैं, जब हाफ कुक हो जाता है तो उसमें जो पानी होता है हल्का हल्का सा रह जाता है, वो गाढ़ा सा पानी रहता है, तो वही हमें लेना है। जब चावल हमारा अच्छे से पक जाएगा तो ये पानी आपको नहीं मिलेगा, तो ध्यान देना जब हमारा चावल हाफ कुक होता है उसी टाइम हमें ये पानी निकाल लेना है, दो चम्मच के करीब। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक चम्मच ऐड किया है, थोड़ा सा नीचे चावल रह गया था तो उसको मैंने नहीं लिया है, एक चम्मच ही इनफ हो गया एक बार के इस्तेमाल के लिए। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी और इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है हनी। बहुत ही इफ़ेक्टिव है फ्रेंड, अगर आप चाहते हैं कि नेचुरल तरीके से आपको आपके स्किन की सारी समस्याओं से छुटकारा मिल जाए तो इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। धीरे धीरे आपके फेस पे जो भी दाग धब्बे हैं रिमूव हो जाएंगे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चौथाई चम्मच हनी। ये कस्तूरी हल्दी है फ्रेंड, मैंने ऑनलाइन लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप किचन वाली हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको Diy Remedy का रेगुलर इस्तेमाल करना है तो आप गांठ वाली हल्दी लाके उसका पाउडर बना के रख सकते हैं। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है पाँच से छः ड्रॉप लेमन जूस की। लेमन जूस हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, हमारे स्किन को फेयर बनाता है, नेचुरली ब्लीच करता है, हमारी स्किन को दाग धब्बों को रिमूव करता है। तो यहाँ पे देखिए बस थोड़ा सा लिया है हमने, पाँच से छः ड्रॉप ही हमें इसमें ऐड करना है। इसके बाद अब हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच के लगभग एलोवेरा जेल। आपके पास अगर प्लांट है तो प्लांट का भी एलोवेरा जेल आप इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमें इस रेमेडी को स्टोर करके नहीं रखना है, तुरंत बनाना है और फेस पे अप्लाई करना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच के करीब कोकोनट ऑयल। कोई कोई बोलते हैं कि उनको कोकोनट ऑयल सूट नहीं करता है तो आप कोकोनट ऑयल को स्किप भी कर सकते हैं या फिर इसकी जगह पे बादाम ऑयल या ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ऐड कर लिया है एक चम्मच के करीब कोकोनट ऑयल। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, एक स्मूथ सा फाइन सा पेस्ट बना लेना है। इसमें जो हमने चावल का पानी ऐड किया है फ्रेंड, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये थिक लग रहा था मुझे। इसे मिक्स करके एक फाइन सा पेस्ट बना लेना है। और ये रेमेडी पूरी तरह से नेचुरल है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ऑल टाइप स्किन वाले लोग इसे यूज कर सकते हैं, क्योंकि बाद में आप लोग पूछते हैं कि हमारी स्किन ऑयली है, ड्राई है, तो हर टाइप के स्किन वाले लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो यहाँ पे हमारी रेमेडी रेडी है और इसे अप्लाई करने के पहले मैं फेस को वॉश कर लेती हूँ। इसके बाद हम इसे अप्लाई करेंगे। बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बना है। इसमें जो राइस का पानी हमने ऐड किया है ना, एकदम क्रीमी सा टेक्सचर आया है, देख सकते हैं। नहीं तो इतना ही स्मूथ पेस्ट बनता नहीं है वैसे फेस पैक का। देखिए किस तरह से बना है, एकदम क्रीमी सा लग रहा है। तो इसके पहले मैं फेस को वॉश कर लेती हूँ। अगर आपके फेस पे pigmentation के निशान है, डार्क स्पॉट है, आंखों के नीचे काले घेरे हैं, एक्ने पिंपल्स की समस्या है, तो इन सारी समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिलेगा। और समय से पहले अगर आपके फेस पे झुर्रियाँ फाइन लाइंस आ गई है तो आपकी स्किन बिल्कुल टाइट हो जाएगी, झुर्रियाँ फाइन लाइंस भी खत्म हो जाएगी, क्योंकि हमने जो इसमें चावल का पानी लिया है बहुत ही इफेक्टिव है। इससे हमारी स्किन भी फेयर होगी, क्योंकि कोरियन ब्यूटी में राइस फ्लोर का, राइस वाटर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही इफ़ेक्टिव, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मैं बता नहीं सकती इस रेमेडी को जब आप अप्लाई करेंगे तो खुद देख पाएंगे कि कितना अच्छा रिजल्ट है इसका। और जो भी यहाँ पे हमने इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किया, जैसे मुल्तानी मिट्टी, मुल्तानी मिट्टी के बारे में तो मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि बहुत ही पुराने ज़माने से इस्तेमाल करते आ रहे हैं मुल्तानी मिट्टी का। और हमने इसमें हल्दी का इस्तेमाल किया है, तो अगर आपके फेस पे एक्ने पिंपल्स की समस्या है तो वो भी रिमूव हो जाएगी। और हनी में anti ageing, anti bacterial property होती है, अगर आपके फेस पे झुर्रियाँ फाइन लाइंस आ गई है तो वो भी रिमूव हो जाएंगी। एलोवेरा जेल हमारी स्किन को हील करता है, हाइड्रेट करता है और सर्दियों पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हमारी स्किन हाइड्रेट रहे। जैसे सर्दियाँ स्टार्ट होती है हम पानी भी कम पीने लगते हैं, जिसकी वजह से हमारी स्किन जो है डिहाइड्रेट हो जाती है, रूखापन आ जाता है, ज़रा सा भी ग्लो नहीं रह जाता है हमारे फेस पे। तो बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है हमें सर्दियों के मौसम में अपने स्किन की। तो कुछ ना कुछ आप अपने फेस पे ज़रूर अप्लाई कीजिए जो हमारी स्किन को हाइड्रेट करे। एलोवेरा जेल बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए, तो उसे आप दिन में कम से कम एक से दो बार ज़रूर अपने फेस पे अप्लाई करें। अगर नाइट में आप फेस पे अप्लाई करके छोड़ते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको।
तो फेस पैक रिमूव करने के बाद कुछ भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल किया था तो स्किन बिल्कुल स्मूथ लग रही है। लेकिन यहाँ पे जो हमने चावल के पानी का इस्तेमाल किया था शायद उससे स्किन खिंची खिंची भी लग सकती है, इससे स्किन टाइट होगी। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो रिमूव करने के बाद कोई भी मॉइस्चराइजर क्रीम या कोई सीरम हो आपके पास तो ज़रूर अप्लाई कर लीजिएगा, या फिर एलोवेरा जेल या रोज वाटर कुछ भी अप्लाई करना पर कर लेना अगर आपको स्किन खिंची खिंची लगती है तो। तो आई होप फ्रेंड आज की जो रेमेडी है आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर आपने चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकॉन के साथ में, जिससे कि जब भी मैं कोई रेमेडी शेयर करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं एक ऐसे यूजफुल रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।